तो इसी अकॉर्डिंग नेचर ने आपको ईयर में दो तरह के, कितने तरह के? दो तरह के सेंसरी रिसेप्टर्स दिए हैं। जहां पर भी वर्ड स्टैटो आ जाए that means it is associated with balance. जैसे लोअर ऑर्गेनिज्म, जैसे कि टीनोफोरा में आउटर ईयर में सबसे पहले जो आप ये देख रहे हैं, ये वाला जो टीचर कान पहले खींचा करते थे, आजकल तो कहाँ खींचा करते हैं, मैं तो वैसे नहीं कुछ बोल पाऊंगी आपको, आपसे इतनी दूर हूँ <laughs> है ना। इस टिम्पैनिक कैविटी के अंदर क्या होता है? इट कंटेन्स थ्री बोन्स, जिनको हम कहते हैं ईयर ऑसिकल्स। क्या कहते हैं?
Hello and welcome back to Raftaar and I am your Diksha Sharma ma'am. और बेटा यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं chapter NeuralControlAndCoordinati और आज मैं आपको पढ़ाऊंगी इस Chapter का last and important topic that is ear. तो लास्ट क्लास में हमने बेटा आई पढ़ा था। Eye was also sense organ और ईयर भी वैसा ही सेंस ऑर्गन है। आई आपको देखने में हेल्प कर रहा था, ईयर आपको सुनने में हेल्प करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं बेटा ईयर। तो ईयर की अगर मैं बात करूं, yes it is a sense organ, it is a sense organ. इसमें बेटा सेंसरी रिसेप्टर्स होते हैं, ऑब्वियसली सेंस ऑर्गन है तो इसमें सेंसरी रिसेप्टर्स तो होंगे। और ये सेंसरी रिसेप्टर दो तरह के होते हैं। कितने तरह के? दो तरह के। तो हम कहते हैं हमारे ईयर के दो काम है। पहला सुनने का, जैसे कि आप मुझे सुन पा रहे हैं। दूसरा बैलेंसिंग का। आप अपनी चेयर पर बैठे हैं या जहां पर भी बैठे हैं, आप एकदम इरेक्ट पोस्चर में बैठे होंगे, राइट, या जिस तरह से भी बैठे हैं, तो आपकी बॉडी इधर उधर नहीं हो रही, इट्स इन अ बैलेंस, ये एक बैलेंस में है। तो ये है दूसरा काम आपके ईयर का। तो ईयर का एक काम है बेटा सुनना और दूसरा काम है बैलेंसिंग। तो इसी अकॉर्डिंग नेचर ने आपको ईयर में दो तरह के, कितने तरह के? दो तरह के सेंसरी रिसेप्टर्स दिए हैं। एक का नाम है बेटा फोनो रिसेप्टर और एक का नाम है स्टैटो रिसेप्टर्स। जहां पर भी वर्ड स्टैटो आ जाए that means it is associated with balance. जैसे लोअर ऑर्गेनिज्म, जैसे कि टीनोफोरा में, जैसे कि आर्थ्रोपोडा में, आप एनिमल किंगडम में पढ़ेंगे कि उनके पास स्टैटोसिस्ट होता है, it's just like a small cell जो बैलेंसिंग में हेल्प करता है। हमारे पास एक स्टैटो रिसेप्टर है ईयर में जो बैलेंस में हेल्प करता है। फोनो रिसेप्टर्स, बेटा आप फोन कहाँ लगाते हैं? फोन कान में लगाते हैं और आवाज सुनते हैं। तो मतलब ये वो रिसेप्टर्स हैं जो किस में हेल्प करेंगे? सुनने में हेल्प करेंगे, हियरिंग। तो they will help you in hearing. तो this is how we say there are two functions of ear. Ear के दो काम है बेटा, क्या? एक सुनना और दूसरा बैलेंस करना। फाइन। अगर मैं बात करूं ईयर के कितने पार्ट्स हैं, तो ear is divided into three parts. One is outer ear, second is middle ear and third is inner ear. तीन पार्ट हैं बेटा आपके ईयर के, outer ear, middle ear and the inner ear. जो आपका आउटर ईयर है बेटा, इसमें क्या क्या होता है अभी हम देखेंगे, मिडल में क्या है, इनर में क्या है, इसकी डिटेल हमें यहाँ पर पढ़नी है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आउटर ईयर। आउटर ईयर में क्या है अभी मैं आपको नाम बताऊंगी, फिर उसके बाद हम इसके फंक्शन करेंगे। आउटर ईयर में सबसे पहले जो आप ये देख रहे हैं, ये वाला जो टीचर कान पहले खींचा करते थे, आजकल तो कान खींचा करते हैं, मैं तो वैसे ही नहीं कुछ बोल पाऊंगी आपको, आपसे इतनी दूर हूँ <laughs> है ना, तो वो जमाना गया, अब टीचर एकदम दोस्त हो गए हैं। तो बेटा आउटर ईयर, आउटर ईयर किसका बना है? ईयर पिन्ना। किसका बना है? ईयर पिन्ना, तो इसे हम कहते हैं ईयर पिन्ना। अब कान में यहाँ पे एक छेद है ना, है ना, जिसमें तुम उंगली मारते हो, ये क्या है बेटा? External auditory meatus. एक्सटर्नल क्योंकि ये बाहर है, ऑडिटरी, ऑडिटरी वर्ड जहां आ जाए दैट मीन्स सुनने में हेल्प कर रहा है, मिएटस मतलब छेद। अब ये छेद एक अंदर ट्यूब में लेके जा रहा है। जब आप ईयरबड मारते हो कान में तो वो ईयरबड कहाँ जाता है? एक ट्यूब के अंदर जाता है। इसे हम कहते हैं एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल। क्या कहते हैं? External auditory canal. ये इसके बाद ये जो एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल है वो आगे एक मेम्ब्रेन में जाता है जिसे हम कान का पर्दा कहते हैं, दैट इज टिम्पैनिक मेम्ब्रेन या ईयर ड्रम। टिम्पैनिक मेम्ब्रेन या ईयर ड्रम। तो ये सारे पार्ट हैं बेटा आपके आउटर ईयर के। फाइन, ये हुआ आउटर ईयर। चलो आउटर ईयर को अच्छे से देखते हैं एनिमेशन से। तो ये हम आपके लिए एनिमेशन लाए हैं बेटा, इधर देखिए, ये जो आपको दिख रहा है ये हुआ आपका ईयर पिन्ना। ये जो छेद है ये है एक्सटर्नल ऑडिटरी मिएटस। अब ये अंदर जाएगा इस ट्यूब में, इसे कहते हैं एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल। और ये आगे इस छोटे से ड्रम के, के पास जाकर खत्म होता है आपका एक्सटर्नल ईयर, इसे कहते हैं टिम्पैनिक मेम्ब्रेन। ये जो टिम्पैनिक मेम्ब्रेन है इसको कान का पर्दा भी कहते हैं। ये करता क्या है और ईयर पिन्ना क्या करता है, ये सब चीजें हम आगे पढ़ेंगे। अभी के लिए बेटा इतना ही, क्योंकि अभी मैं आपको सिर्फ स्ट्रक्चर्स बता रही हूँ कौन सा कहाँ पे होता है। चलो आगे चलते हैं। Alright, moving further to the next, middle ear. Middle ear के अंदर बेटा क्या होता है? मिडल ईयर, मिडल ईयर में होती है सबसे पहले एक कैविटी, एक जगह, उसे हम कहते हैं टिम्पैनिक कैविटी।
इस टिम्पैनिक कैविटी के अंदर क्या होता है? इट कंटेन्स थ्री बोन्स, जिनको हम कहते हैं ईयर ऑसिकल्स। क्या कहते हैं? ईयर ऑसिकल्स। क्या होती हैं बेटा ईयर ऑसिकल्स? बोन्स। ठीक है, अब थ्री मतलब एक कान में तीन इधर होंगी, तीन इधर होंगी, सो देयर आर थ्री पेयर्स अगर दोनों कान की बात करें तो। क्या क्या है ये आपने सुने हुए हैं, आपको आते हैं क्योंकि आपने लोकोमोशन एंड मूवमेंट में किया था। Malleus, incus and stapes, malleus, incus and stapes. चलिए अब एनिमेशन पर आते हैं। तो बेटा हमने ईयर ड्रम तक एक्सटर्नल ईयर या आउटर ईयर किया, अब आते हैं हम मिडल ईयर में। तो ये जो ईयर ड्रम है ये एक बोन से अटैच है, ये वाली, ये ये बोन है बेटा आपकी मैलस, ये बोन है आपकी इनकस, और इधर जाके आपकी जो बोन आती है ये वाली छोटी सी, ये है स्टेप। स्टेप बेटा एक विंडो पे जाके खुलती है, इसे हम कहते हैं ओवल विंडो। क्या कहते हैं? Oval window. चलो इसको थोड़ा सा और हम बारीक कर देते हैं। अब आपको यहाँ पर दिख रहा होगा बेटा, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, यहाँ पर ईयर ड्रम खत्म हुआ। ये जो कैविटी है, this is tympanic cavity and this is the middle ear. This complete portion is your inner ear. ये मिडल ईयर में तीन हड्डियां हैं, मैलस, इनकस और स्टेप। जो आपकी स्टेप्स है ये वाली इधर, ये इनर ईयर में खुलती है थ्रू अ विंडो, जिसे हम कहते हैं ओवल विंडो। क्या कहते हैं? Oval window. फाइन। चलिए ये था आपका बेटा मिडल ईयर। अब हम बात करते हैं इनर ईयर की। ये जो इनर ईयर है, you can see in this diagram clearly. If it is not clear again I have to switch off the light for you. तो ये बेटा जो आपका है इनर ईयर, ये कौन सा है? Inner ear. इनर ईयर को अगर आप अच्छे से ऐसे देखोगे, इतना पोर्शन है और इसके राउंड हड्डी भी है। तो ये हड्डी कौन सी है? सबसे पहले आपका जो ईयर है, ये जो हड्डी दिख रही है ना ये वाइट वाइट बेटा, ये हड्डी कौन है? ये है टेम्पोरल बोन। आपका ईयर टेम्पोरल बोन के अंदर होता है। किसके अंदर होता है? टेम्पोरल बोन के अंदर। तो अगर आप यहाँ देख सकते हो बेटा, यहाँ पर दो स्ट्रक्चर हैं। एक तो जो आपको ये स्पाइरल स्पाइरल दिख रहा है, दिख रहा है, ये है कॉक्लिया। ये क्या है? कॉक्लिया। और फिर उसके बाद जो ये स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, ये ऐसे कनाल से दिख रही है, ये वाली, ये वाली, ये पूरा स्ट्रक्चर है। अरे अरे हाँ, ये पूरा स्ट्रक्चर है बेटा वेस्टिब्यूल। ये क्या है? वेस्टिब्यूल। तो इनर ईयर में दो पार्ट होते हैं, ये है वेस्टिब्यूल, ये है कॉक्लिया, ये है वेस्टिब्यूल, ये है कॉक्लिया। ठीक है, ये पूरा पोर्शन बेटा मेम्ब्रेन का बना होता है। किसका बना होता है? मेम्ब्रेन का।
और जो बाहर वाला पोर्शन है ये बोन का बना होता है। किसका बना होता है? बोन का। हम इनर ईयर को लेबरिंथ भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लेबरिंथ। तो यहाँ पर हमने पूरे इनर ईयर को दो में डिवाइड कर दिया, एक जिसमें मेम्ब्रेनस पोर्शन है, मेम्ब्रेनस लेबरिंथ, और दूसरा जिसके अराउंड बोन है, that is the bony labyrinth, right. So inner ear को लेबरिंथ क्यों कहते हैं? लेबरिंथ हम उसे बोलते हैं जिसके अंदर फ्लूइड हो, और इनर ईयर के अंदर बेटा फ्लूइड होता है। सो इनर ईयर में क्योंकि फ्लूइड है तो इसको हम और क्या कह देते हैं? लेबरिंथ कह देते हैं, right. So let's talk about inner ear. Inner ear को और क्या कहते हैं बेटा? लेबरिंथ, क्योंकि इसमें क्या है बेटा? It contains fluid, contains fluid, ठीक है। तो इस लेबरिंथ को हमने दो में डिवाइड कर दिया, इसको दो में डिवाइड कर दिया, एक मेम्ब्रेनस और दूसरा बोनी लेबरिंथ, फाइन। अदरवाइज अगर आप इनर ईयर में देखोगे तो आपको क्या दो पार्ट दिखेंगे? एक दिखेगा कॉक्लिया और एक दिखेगा वेस्टिब्यूल। इनके जो पार्ट, कॉक्लिया का जो पार्ट बोन की तरफ होता है उसे हम बोनी लेबरिंथ कह देते हैं। उसके जब आप कॉक्लिया के अंदर देखोगे तो उसमें मेम्ब्रेन्स होती हैं, तो उस पार्ट को हम मेम्ब्रेनस लेबरिंथ कह देते हैं, फाइन। तो अगर ये नहीं समझ आया, इसमें बिल्कुल चिंता नहीं करनी, ये आराम से समझ आएगा जब हम आपका, आपको डायग्राम बताएंगे, फाइन। अभी आपने नाम सुन लिए हैं कि भाई ऐसा कुछ होता है। आउटर ईयर में क्या होता है? ये सब होते हैं। मिडल ईयर में ये सब होते हैं, इनर ईयर में ये होते हैं। इनर ईयर को हम लेबरिंथ कहते हैं क्योंकि उसमें फ्लूइड है, तो हमने उसको दो में डिवाइड कर दिया, पर उसके पार्ट्स क्या हैं? Cochlea and vestibule, fine. चलिए बेटा आगे हम डायग्राम बनाएंगे इसका। सबसे पहले हमारे पास कौन सा ईयर आता है बेटा? एक्सटर्नल ईयर, जिसमें आता है ear pinna, external auditory meatus and external auditory canal, यही था। अब ये जो कैनाल है ये जाके ईयर ड्रम पे खुलेगा। कहाँ खुलेगा? ईयर ड्रम पे, फाइन। तो पहले हम इतना ही पढ़ेंगे, आउटर ईयर पढ़ेंगे। आउटर ईयर में एक्सटर्नल पिन्ना और ईयर पिन्ना, बेटर से ईयर पिन्ना। ईयर पिन्ना की अगर बेटा बात करें तो इसमें कौन सा कार्टिलेज होता है? आपको पता नहीं ये कार्टिलेज का बना है, क्योंकि आप इसको तोड़ मड़ोड़ सकते हो, प्लाएबल एंड सॉफ्ट। कौन था? कार्टिलेज। तो it contains elastic cartilage. E for ear pinna, E for, E for elastic cartilage, ठीक है। अब ये आगे एक छेद में खुल रहे हैं, इस छेद का नाम क्या है बेटा? What is the name of this छेद? इस छेद का नाम है एक्सटर्नल ऑडिटरी मिएटस।
External auditory meatus. Now what is this canal? This is external auditory canal. अब बेटा यहाँ पर आप ईयरबड मारते हो, मारते हो, क्यों मारते हो? क्योंकि यहाँ पर वैक्स इकट्ठी हो जाती है। यस, तो इसमें छोटे-छोटे बाल होते हैं और साथ में ग्लैंड्स भी होती हैं, राइट। तो it contains hair and ceruminous gland. Ceruminous gland बेटा कौन सी है? वैक्स ग्लैंड है। It's a modified oil gland. Wax का वर्ड आ गया तो मतलब ये ऑयल ग्लैंड ही होगी। इनका काम क्या होता है कि अगर कोई डस्ट पार्टिकल या कोई छोटा मोटा इंसेक्ट अगर आता है ईयर के अंदर तो उसको ट्रैप कर लें। क्या कर लें? ट्रैप कर लें। तो इट ट्रैप्स डस्ट और स्मॉल इंसेक्ट्स और small organisms, anything, not just insect, कुछ भी छोटा सा हो सकता है यार, ठीक है। अब यहाँ पर ये कहाँ पर एंड अप हो रहा है बेटा? ये एंड अप हो रहा है एक स्ट्रक्चर में जिसका नाम है टिम्पैनिक मेम्ब्रेन और ईयर ड्रम। टिम्पैनिक मेम्ब्रेन, ठीक है। अब यहाँ पे जो ईयर पिन्ना का काम और इसका काम क्या होता है? साउंड वेव्स को कलेक्ट करना। साउंड हमेशा वेव्स की फॉर्म में आती है, आती है। अब ये साउंड वेव्स अंदर जाएंगी और ईयर ड्रम पे जाकर बजेंगी। इसको ड्रम क्यों कहते हैं? क्योंकि जैसे आपका वो ड्रम बजता है ना ऐसे, तो आप जैसे उस पर टक करते हो तो वाइब्रेशन क्रिएट होती है, होती है। तो ईयर ड्रम का यही काम होता है, it converts sound waves into vibration. ये क्या करता है? It converts, converts sound waves into vibration. अगर इसकी बेटा बाहर वाली सरफेस देखो वो स्किन की बनी होगी, अगर आप अंदर से देखोगे तो वो म्यूकस मेम्ब्रेन का बनेगा। तो outer is made up of skin and inner is made up of mucous membrane. Mucus, fine. तो तभी कहते हैं ना इसमें ज़्यादा जोर से ईयरबड नहीं मारना चाहिए, आगे तक नहीं मारना चाहिए। अगर ये खराब हो गया कान का पर्दा तो साउंड वेव वाइब्रेशन में कन्वर्ट नहीं होगी और आगे साउंड वेव्स कोई नहीं उठाएगा, जो भी उठाता है आगे का ईयर वो वाइब्रेशन उठाता है, राइट। तो इनपुट क्या होगा? वो होगा हमेशा वाइब्रेशन। साउंड वेव्स को आपका इनर ईयर नहीं पहचान पाएगा।
इसके बाद बेटा एक कैविटी आती है। क्या नाम था बेटा इस कैविटी का? इस कैविटी का नाम था टिम्पैनिक कैविटी। क्या नाम था? टिम्पैनिक कैविटी, जिसके पास यहाँ पर एक ओवल विंडो थी। क्या थी? Oval window. और यहाँ पर लगी हुई थी बेटा तीन bones, malleus, incus and stapes, right. So this is malleus, this is incus, this is stapes. तो एम आई एस समझ जाना, मैलस, इनकस एंड स्टेप्स है। ये tympanic cavity, what is this? This is tympanic cavity. ये टिम्पैनिक कैविटी में से बेटा इधर छोटी सी ट्यूब निकलती है। क्या निकलती है? एक ट्यूब निकलती है जिसे हम कहते हैं यूस्टेशियन ट्यूब। क्या कहते हैं? Eustachian tube. What is the function of this tube and where does it open? It opens to nasopharynx. Pharynx पता है, फैरिंक्स में ये जाकर खुलती है। और कौन सी फैरिंक्स? जो नाक के पास होती है फैरिंक्स, वो वाली। एक तो वो फैरिंक्स है जो आपके माउथ से सीधा जाती है, राइट। एक नाक के ऊपर होती है, दैट्स द नेजोफैरिंक्स। उसमें ये यूस्टेशियन ट्यूब खुलती है। What is the purpose of it? बेटा यहाँ पर एयर आ रही है, आ रही है। अब यहाँ पर टिम्पैनिक मेम्ब्रेन आ गई। क्या आ गई? Tympanic membrane. अब यहाँ पे तो बाहर की एयर आ रही है, यहाँ पर अंदर एयर है, तो दोनों एयर का प्रेशर होगा डिफरेंट, दोनों एयर का प्रेशर होगा डिफरेंट। तो यूस्टेशियन ट्यूब क्या करती है, फैरिंक्स से हवा लेकर, फैरिंक्स से एयर लेकर इधर देती है। तो ये भी जो एयर होगी ये बाहर की होगी क्योंकि नाक से जाएगी एयर, राइट। यहाँ पे बाहर से एयर आ रही है, तो मतलब ईयर ड्रम के दोनों तरफ जो प्रेशर होगा वो इक्वल होगा। अगर ये ना होती तो इसका प्रेशर अलग होता, इसका अलग होता, तो बॉडी डिफरेंट प्रेशर पे कैसे काम करती, राइट। तो इसका पर्पस यही है, ये आपके नोज से एयर लेगी, ये बाहर से एयर लेगी और दोनों का प्रेशर सेम होगा। तो हम कहते हैं it equalises the pressure, equalises the pressure, fine. अब ये जो पार्ट है ये क्या था बेटा? ये था आपका ओवल विंडो। ओवल विंडो को हम कहते हैं फेनेस्ट्रा ओवालिस, और क्या कहते हैं? Fenestra ovalis. And you say this is door to the inner ear, क्योंकि यही दरवाजा है इनर ईयर का खुलने को, door to inner ear, fine. अब ये पोर्शन है बेटा इनर ईयर, इधर आपकी सारी बोन है। कौन सी बोन है? ये है टेम्पोरल बोन। टेम्पोरल बोन याद है स्कल वाली?
यहाँ पर थी टेम्पोरल बोन, तो ये टेम्पोरल बोन है। तो अगर कोई पूछे कान कौन सी बोन के अंदर, आप क्या बोलोगे? स्कल बोन। कौन सी? टेम्पोरल। ठीक है, हेडफोन्स यहीं लगाते हैं तो उसी से रिलेटेड है। आगे इधर बेटा आपका इनर ईयर है। Inner ear is made up of two things, one is vestibule and another is yes cochlea. तो यहाँ पर जो ओवल विंडो है, oval window is present near the cochlea, whereas rest of the portion is the vestibule. तो ये बेटा वेस्टिब्यूल है। ओके, इसको थोड़ा सा हम चेंज करते हैं। मान लो बेटा ये वेस्टिब्यूल है। वेस्टिब्यूल में तीन सेमी सर्कुलर कैनाल्स होती हैं, ये कैनाल हैं तीन, तो इनको कहते हैं सेमी सर्कुलर क्योंकि आधा सर्कल बन रहा है। नीचे एक और स्ट्रक्चर होता है which contains utricle and saccule. क्या होता है? Utricle and saccule. हर सेमी सर्कुलर कैनाल के नीचे एक स्वेलिंग होती है, इसे कहते हैं एम्प्यूला। क्या कहते हैं? एम्प्यूला। तो दिस पोर्शन इज वेस्टिब्यूल। इसमें क्या क्या है बेटा? Semi circular canals. Semi circular canals के नीचे स्वेलिंग है, इन्हें हम कहते हैं एम्प्यूला। और ये स्ट्रक्चर है यूट्रिकल और ये है सेक्यूल। ये सारे पार्ट किसके हैं? ये मिक्की माउस के हैं। ये मिक्की माउस कौन है? वेस्टिब्यूल। ठीक है, आगे अब ये बेटा आगे एक कॉइल स्ट्रक्चर बनाएगा जिसे हम कहते हैं कॉक्लिया। एंड कॉक्लिया में ही आपका ओवल विंडो खुलता है। Cochlea is a spiral structure. क्या है? Spiral structure. एक मेले में छोटा सा खिलौना आता था ना, उसमें सीटी मारो तो वो ऐसा लंबा हो जाता था, हवा नहीं दोगे, सीटी नहीं दोगे तो वो वापस आ जाता था। तो कॉक्लिया वो लंबा जो था ना, जो फोल्ड हो जाता था, उसके जैसा है। आप उसको खोल भी सकते हो कॉक्लिया को। तो अब हम कॉक्लिया को खोल कर देखेंगे। फाइन, अभी ये स्ट्रक्चर आप बना लो और उसके सबके एक बार फंक्शन दोबारा से देख लो, फिर हम बेटा बात करेंगे इनर ईयर की इन डिटेल। तो यहाँ से यहाँ आपका जो कान है ये आउटर हुआ, यहाँ से यहाँ मिडल हुआ, और जिसमें वेस्टिब्यूल और कॉक्लिया है बेटा वो आपका पार्ट हुआ इनर ईयर। फाइन, तो चलिए इनर ईयर की बात करते हैं। तब तक आप क्या कीजिए, आप इसको नोट डाउन करिए। हरी आप।
चलो बेटा आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे इनर ईयर की, right. Let's talk about inner ear. Inner ear में बेटा हमारे पास दो पार्ट हैं। इनर ईयर में हमारे पास दो पार्ट हैं, एक हुआ वेस्टिब्यूल, एक हुआ कॉक्लिया। वेस्टिब्यूल का फंक्शन होता है, हमने यहाँ पे वेस्टिब्यूल बनाया था, ये मिकी माउस, इसका काम होता है बैलेंसिंग में, वेयर एज कॉक्लिया का काम होता है सुनने में। ठीक है, क्या काम होता है? सुनने में। अब, अब आप पक्का एक बात में अभी तक कंफ्यूज हो गए कि यार मैम आपने तो इनर ईयर को लेबरिंथ कहा था, अभी आप वेस्टिब्यूल कॉक्लिया बोल रहे हो, राइट। बेटा इनर ईयर का दूसरा नाम है labyrinth. Labyrinth is something that contains fluid, okay, जिसमें फ्लूइड होता है। अब इनर ईयर के दो पार्ट है, वेस्टिब्यूल एंड कॉक्लिया। अगर मैं कॉक्लिया को खोल कर देखूं, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, तो बाहर वाला एक पोर्शन होगा जो बोन के तरफ होगा। किसके तरफ होगा? बोन के तरफ, ये वाला, ये बोनी लेबरिंथ हो गया, ठीक है। अब जो अंदर है इसके वो मेम्ब्रेन का बना है। किसका बना है? मेम्ब्रेन का, तो वो मेम्ब्रेनस लेबरिंथ हुआ, सिंपल, राइट। तो ये हुआ बेटा मेम्ब्रेनस लेबरिंथ। अब ये मेम्ब्रेन का भी नाम है, यस, इन मेम्ब्रेन के भी नाम है। तो ये जो मेम्ब्रेन है ऊपर वाली जो ग्रीन में बनाई है, इस मेम्ब्रेन का नाम है रीजनार्स मेम्ब्रेन। क्या नाम है? रीजनार्स मेम्ब्रेन। वेयर एज जो नीचे मेम्ब्रेन बनाई है इसका नाम क्या है? बेसिलार्स मेम्ब्रेन। क्या नाम है? बेसिलार्स, ठीक है, राइट। अब, अब मैंने कहा बाहर वाला पोर्शन क्या है? बोनी। तो अगर मैं आपको एक सिंपल सा डायग्राम बना के बताऊं, इनर ईयर जिसे हम लेबरिंथ कहते हैं, क्या कहते हैं? लेबरिंथ। लेबरिंथ के बेटा दो पार्ट है, चाहे वो वेस्टिब्यूल हो चाहे वो कॉक्लिया हो। एक आउटर पार्ट है, एक इनर है। इनर किसका बना है? मेम्ब्रेन का। और आउटर किसका बना है? बोन का। अगर मैं एक सिंपल सा डायग्राम बना के दिखाऊं तो मान लो ये बाहर वाला पोर्शन है, ये बोनी लेबरिंथ हुआ, इसके अंदर ये मेम्ब्रेनस लेबरिंथ। अब जो भी बोनी लेबरिंथ होगा इधर वाली साइड, उसमें जो फ्लूइड होगा वो हमेशा होगा पेरीलिम्फ। कौन सा फ्लूइड होगा? पेरीलिम्फ, राइट। अब जो अंदर वाला पोर्शन है उसमें जो फ्लूइड होगा वो होगा एंडोलिम्फ। कौन सा होगा? एंडोलिम्फ। तो this is endolymph and this is perilymph. इनके फ्लूइड के भी नाम है, पेरी मतलब पेरीफ्री, तो बाहर की तरफ है तो पेरीलिम्फ। ये क्या है? बोनी लेबरिंथ। और ये क्या है? मेम्ब्रेनस लेबरिंथ।
Fine, I hope now it's clear. अब हम कॉक्लिया में देखते हैं यही, तो कॉक्लिया में ये बोनी लेबिरिंथ हो गया, ये मेम्ब्रेनस हो गया। कौन सी मेम्ब्रेन है अब हम वो देखेंगे, Reissner's membrane and basilar's membrane. Basilar's membrane is very important. Why? Because it contains a very very important organ जो सुनने में हेल्प करता है। तो कॉक्लिया के भी अंदर कौन सा पोर्शन है जो सुनने में हेल्प करता है? ऑर्गन ऑफ कॉटाई। तो basilar's membrane contains organ of Corti. अब हमने एक ओवल विंडो बनाई थी, तो ये ओवल विंडो कहाँ पर खुलती है? ये ओवल विंडो इधर खुलती है। This is the oval window. What is this? This is the oval window. अगर मैं बोलूं इसके पास एक और विंडो है, वो कौन है बेटा? वो है राउंड विंडो। वो कौन है? Round window. बट अगर कोई पूछे what is a door to inner ear, तो आप बोलेंगे वो है oval window. Oval window upper वाले पोर्शन में खुलती है, राउंड विंडो लोअर वाले पोर्शन में खुलती है। ठीक है, जो अपर वाला पोर्शन है इसका एक बेटा पर्टिकुलर नाम है, इसे हम कहते हैं स्केला वेस्टिब्युलाई। सिंपल वर्ड्स में बोलूं तो दो मेम्ब्रेन के होने की वजह से पूरा कॉक्लिया में तीन कंपार्टमेंट बन गए। Upper compartment is scala vestibuli, यहाँ पर ओवल विंडो आती है, तो oval window opens into scala vestibuli, whereas middle portion is scala media, जिसे हम कॉक्लियर्स डक्ट भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Cochlear's duct. And the lower one is scala tympani. Scala tympani में राउंड विंडो खुलती है, but the door to inner ear is oval window. Why? Because oval window में ही आपके तीन बोन्स लगे हैं एंड बोन का बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है, वो मैं आपको आगे बताऊंगी। फाइन, चलो तो बेटा यहाँ पर ये कॉक्लिया को हमने खोल कर देखा है, जहां पर ये दोनों चैम्बर मिल रहे हैं, स्केला वेस्टिबुलाई एंड टिम्पेनाई, इस पोर्शन में, इसे हम कहते हैं हेलिकोट्रेमा। क्या कहते हैं? हेलिकोट्रेमा। फाइन, जहां पर ये दोनों मिल रहे हैं। अगर मैं पूछूं स्केला वेस्टिबुलाई टिम्पेनाई में कौन सा फ्लूइड होगा, तो बेटा आप क्या बोलोगे? ये दोनों ऐसे मिले होते हैं, ठीक है। अगर कोई पूछे वेस्टिबुलर टिम्पेनाई में कौन सा फ्लूइड होगा, ये बोनी मेम्ब्रेन में, लेबिरिंथ का पार्ट है तो मतलब पेरिलिम्फ। अगर कोई पूछे कॉक्लियर डक्ट में कौन सा है तो आप बोलोगे एंडोलिम्फ। याद रखनी है बात। फाइन, चलो तो अब बेटा हम देखेंगे ऑर्गन ऑफ कॉटाई कैसा दिखता है। So let's talk about the organ of Corti in detail. Obviously इसका नाम कॉटाई है तो कहीं ना कहीं ये किसी के नाम पे ही होगा, होगा ना। तो जिस साइंटिस्ट ने इसको डिस्कवर किया था उनके नाम पे है ये organ of Corti. So let's discuss the organ of Corti.
कैसे सुनाई देता है वो हम लास्ट में करेंगे, मैकेनिज्म ऑफ हियरिंग। अभी आप स्ट्रक्चर्स पे फोकस करो। सबसे पहले ऑर्गन ऑफ कॉटाई कहाँ पर प्रेजेंट है? ऑन दी बेसिलार्स मेम्ब्रेन। तो अगर मैं पूछूं out of basilar and Reissner's membrane किसका ज़्यादा अच्छा रोल है हियरिंग में या किसका मेन पर्पस है हियरिंग में, तो बच्चे आप क्या बोलोगे? आप बोलोगे बेसिलार्स मेम्ब्रेन। फाइन। तो इसमें बेटा ये मान लो अगर बेसिलार्स मेम्ब्रेन है, बेसिलार मेम्ब्रेन के ऊपर सेंसरी सेल होंगे और यहाँ पर इसके ऊपर होगी एक टेक्टोरियल मेम्ब्रेन। क्या होगी? Tectorial membrane. ये पूरा ऑर्गन ऑफ कॉटाई है। ऑर्गन ऑफ कॉटाई कैसा होता है? इस तरह का होता है। नीचे हेयर सेल होते हैं, ऊपर एक मेम्ब्रेन होती है टेक्टोरियल मेम्ब्रेन। ये पहले हम हेयर सेल की बात करते हैं। हेयर सेल क्या होते हैं बेटा? ये एक सेल है जिसके ऊपर एक स्टीरियोसिलिया है। क्या है जिसके ऊपर? स्टीरियोसिलिया, और नीचे है एक न्यूरॉन। क्या है? नीचे है एक न्यूरॉन, लाइक दिस। फाइन। अब ये स्टीरियोसिलिया क्या होता है? What is this stereocilia? Stereocilia और सिलिया में फर्क क्या है? सिलिया के नीचे तो मोटर अपरेटस होता है and they can move, and usually वो जो सिलिया पढ़ते हो पैरामीशियम में, हमारे ब्रोंक फैलोपियन ट्यूब वगैरह में, they are mostly the kinocilia जो मूवमेंट में हेल्प करते हैं। स्टीरियोसिलिया माइक्रोविलाई और सिलिया के बीच का होता है, ये खुद नहीं मूव कर सकता, इसको मूव करवाने के लिए आपको कोई फोर्स लगाने की जरूरत पड़ती है। फाइन, जैसे फूंक मार दी और फिर वो हिला, खुद नहीं हिलेगा, जस्ट लाइक दैट। तो अब यहाँ पर आपके पास हेयर सेल बहुत तरह के होंगे, एक जो थोड़े अंदर की तरफ होंगे, हम इसको अंदर मानते हैं, इसको बाहर मानते हैं। These are inner hair cell and like this जो बिल्कुल बाहर है, this is outer hair cell, outer hair cell. So these are hair cell which are actually sensory. Why? Because they contain stereocilia and nerve, right? नीचे न्यूरॉन है इसके। तो बेटा ये क्या है, ये स्ट्रक्चर क्या है? स्टीरियोसिलिया। इसके अलावा इनके पास बहुत तरह के सपोर्टिंग सेल्स भी होते हैं। तो इनके पास और क्या होगा? Supporting cells like this. Fine. Pillar cells होते हैं, अलग अलग तरह के होते हैं। You don't need to remember the name of each and every cell. Fine. तो ये जो हेयर सेल है इन्हीं का ही बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है कहाँ पर? आपके हियरिंग में। जो टेक्टोरियल मेम्ब्रेन है ये एक कुछ नहीं पतली सी मेम्ब्रेन होती है ग्लाइकोप्रोटीन की। किसकी बनी होती है? ग्लाइकोप्रोटीन की।
बहुत पतली है पर इलास्टिक है, it is thin and elastic. अब अगर आप इसको नहीं बेटा समझ पा रहे हो कि ये कहाँ पर है, मैं आपको बता देती हूँ कि ये यहाँ पर प्रेजेंट है बेसिलर मेम्ब्रेन में। आपने एनसीईआरटी में एक स्ट्रक्चर देखा होगा, कॉक्लिया का सेक्शन कुछ इस तरह से है, एक मेम्ब्रेन इधर बनी है, एक मेम्ब्रेन इधर बनी है, इधर ऑर्गन ऑफ कॉटाई बनाया है, इधर क्या बनाया है, ऑर्गन ऑफ कॉटाई। तो उन्होंने क्या किया है, उनका देखने का नजरिया और है, हमने कोई और नजरिया बनाया है, मतलब कहने का सेक्शन अलग है। हमारे पास अगर पेन है, ये पेन को मैं ऐसे भी काट सकती हूँ, पेन को मैं ऐसे लंबा भी काट सकती हूँ, ठीक है। जैसे आप खीरा होता है तो खीरे को राउंड राउंड स्लाइसेस भी बनाते हो आप और लंबे लंबे भी बनाते हो। मैंने लंबे वाला स्लाइस बनाया और एनसीईआरटी ने गोल वाला बनाया। तो जब आप लंबा देखते हो तो अंदर का कुछ और दिखता है, जब आप गोल काटते हो तो अंदर का कुछ और दिखता है। तो जब आप ऐसे काटोगे इसको इन दिस मैनर तो आपको ऐसा दिखेगा जिसमें बेटा आपको ऊपर वाला स्केला वेस्टिबुलाई, बीच वाला स्केला मीडिया, नीचे वाला स्केला टिम्पानाई दिखेगा। This is organ of Corti, this is Reissner's membrane and this is basilar membrane. Everything is same, just देखने का नजरिया इज डिफरेंट, फाइन। तो ऑर्गन ऑफ कॉटाई किस पे प्रेजेंट है बेटा? बेसिलर मेम्ब्रेन पे प्रेजेंट है। तो ऑर्गन ऑफ कॉटाई में क्या होता है? Inner hair cell and outer hair cell, and hair cell जहां भी होंगे दे आर सेंसरी। इनके पास एक न्यूरॉन होता है नीचे और ऊपर स्टीरियोसिलिया होती है। एंड ये कहाँ पर प्रेजेंट है? स्केला मीडिया में, ठीक है, क्योंकि बेसिलर मेम्ब्रेन के ऊपर है तो स्केला मीडिया में है। तो इनके राउंड बेटा जो फ्लूइड होगा यहाँ पर वो कौन होगा? मान लो ये फ्लूइड है, what is this fluid? They are dipped in the endofluid. कौन सा फ्लूइड होगा? Endolymph, sorry not fluid, endolymph, fine. ऊपर रीजनार्स मेम्ब्रेन होगी, राइट बच्चा। अब ये जो ऑर्गन ऑफ कॉटाई है इसमें जो न्यूरॉन जा रहा है ये एक नर्व से इनर्वेटेड है, यहाँ पे एक नर्व होगी, ठीक है। ये सब कहाँ पर जा रहे हैं बेटा? एक नर्व से मिल रहे हैं। ये नर्व कौन सी है? Eighth cranial nerve. This is the eighth cranial nerve. Eighth cranial nerve is auditory nerve. Auditory nerve के दो ब्रांचेस होते हैं क्योंकि ये कान में जाती है और कान में दो इंपॉर्टेंट पार्ट है, एक जो बैलेंस कर रहा है, एक जो हियरिंग कर रहा है। तो ये हियरिंग वाली ब्रांच है कॉक्लियर ब्रांच। कौन सी ब्रांच है? कॉक्लियर ब्रांच। एक वेस्टिबुलर ब्रांच होती है वो वेस्टिब्यूल में जाती है। कहाँ जाती है? वेस्ट। तो चलिए बात करते हैं कि आपको सुनाई कैसे देता है, उसके लिए हमें पहले वाले में जाना पड़ेगा। अगर मैं बात करूं इस स्ट्रक्चर की, ठीक है, ये आपका कान है बेटा, ये क्या है? कान है। चलिए हम ना एनिमेशन से पढ़ते हैं इसको, मतलब इस स्ट्रक्चर से मैं आपको समझाऊंगी, थोड़ा अच्छे से समझ आएगा आपको। चलो भाई, कान तो बड़ा बहुत बड़ा है। चलो let me just switch off the lights.
Alright, all the focus on the diagram. अगर डायग्राम अभी अच्छे से नहीं समझ में आया, पहले डायग्राम को अच्छे से क्लैरिफाई करो, then move to how it functions. सबसे पहले मान लो यहाँ पे मैंने कोई आवाज़ दी, हेलो हेलो ऐसे बोला, तो ये हेलो के साउंड वेव्स में जाएंगे। अब ये साउंड वेव्स इस कैनाल में जाएंगे, इस कैनाल से ये साउंड वेव्स इस ड्रम में जाएंगे। ओके, दिस लिटिल ट्रिकी। तो ये साउंड वेव इस ड्रम में जाएंगे, कहाँ गए? इस ड्रम में। तो ये साउंड वेव कान से आके ड्रम में गए, ड्रम में, ड्रम में जैसे बजे तो वेव्स वाइब्रेशन में कन्वर्ट हो गए। किसमें कन्वर्ट हो गए? वाइब्रेशन में। अब इस वाइब्रेशन से ईयर ऑसिकल्स की मूवमेंट हुई। अब ईयर ऑसिकल्स की इस वाइब्रेशन से जब मूवमेंट हुई तो उससे और वाइब्रेशन बढ़ी, राइट? जस्ट कि आप दो डंडे लेकर उनको जोर जोर से बजाओ तो उसमें और आवाज़ प्रोड्यूस होगी ना, और वाइब्रेशन होगी। तो ये जो, अ, तीन ऑसिकल्स प्रेजेंट हैं, इन्होंने आपस में जॉइंट्स बना रखे हैं, साइनोवियल जॉइंट्स होते हैं ये। इन साइनोवियल जॉइंट की वजह से वाइब्रेशन और एम्पलीफाई हो जाता है, मतलब वाइब्रेशन और बढ़ जाता है। तो यहाँ पर आपके कान में जो साउंड वेव जाती है बेटा, उसकी एम्पलीफिकेशन भी होती है, मतलब वो बढ़ती है। तो ये ईयर ऑसिकल उस साउंड को और एम्पलीफाई कर देती हैं दस गुना। एम्पलीफाई सुना है ना, गाना सुना है ना, वूफर तू मेरी मैं तेरा एम्पलीफायर, मतलब आई इनहेंस यू, राइट। तो ये बेटा ये ईयर ऑसिकल्स क्या करते हैं, ये इस साउंड वेव को या वाइब्रेशन को दस गुना बढ़ा देते हैं। अब आता है ओवल विंडो। तो जैसे ये वाइब्रेशन ओवल विंडो में जाती है, ओवल विंडो इसको दो गुना और बढ़ा देता है। जैसे कई बार फोन में होता है ना, फोन में स्पीकर में साउंड ज़्यादा करने के लिए आप क्या करते हो, ऐसे करके अपने स्पीकर के ऊपर हाथ रख देते हो, उससे साउंड और बढ़ जाती है। वैसे ही ओवल विंडो इसको दो गुना बढ़ा रहा है। जिसने लेवरेज सिस्टम, लेवरेज मतलब ये एक लिवर सिस्टम बनता है यहाँ पर, ये आपके ईयर ऑसिकल्स को दस, अ, इसकी वाइब्रेशन को दस गुना बढ़ाते हैं। ओवल विंडो दो गुना। अब oval window is door to the inner ear, और ओवल विंडो बेटा कहाँ पर जाएगा? ये ओवल विंडो इधर, ये कॉक्लिया में खुलेगा। कहाँ खुलेगा? कॉक्लिया में। लेट्स सी, अब कॉक्लिया के कौन से पोर्शन में खुलेगा? स्केला वेस्टिबुलाई में। कहाँ खुलेगा? स्केला वेस्टिबुलाई में। स्केला वेस्टिबुलाई से ये स्केला मीडिया में जाएगा। मीडिया से ये क्या करेगा यहाँ पर, ये वाइब्रेशन इस फ्लूइड को हिला रही है, तो जैसे वाइब्रेशन मीडिया में आएगी तो एंडोलिम्फ भी हिलेगा ऐसे, जस्ट लाइक कि आप पानी में जैसे वेव्स बनते हैं, बनते हैं ना, बनते हैं नहीं, या जैसे पानी रख लो उसमें फूंक मारो ग्लास के ऊपर तो पानी हिलेगा। जस्ट लाइक दैट जब ओवल विंडो से वाइब्रेशन आएगी, एक तो वाइब्रेशन इधर से इधर जाएगी, दूसरा वाइब्रेशन नीचे भी जाएगी। जब वो मीडिया या कॉक्लिया डक्ट में जाएगी जिसमें एंडोलिम्फ है, एंडोलिम्फ की वेव्स बनेंगी, एंडोलिम्फ की वेव्स बनेगी जिससे हेयर सेल हिलेगा, जिससे हेयर सेल हिलेगा, टेक्टोरियल मेम्ब्रेन पे रब होगा। हेयर सेल का हेयर या स्टीरियोसिलिया जब टेक्टोरियल मेम्ब्रेन पे रब होगा तो उसको एक स्टिमुलस मिलेगा, उसको एक स्टिमुलस मिलेगा। और आपको भी पता है एक्शन पोटेंशियल जनरेट करने के लिए सिर्फ एक छोटे से स्टिमुलस की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पर उसे स्टिमुलस मिला, एक्शन पोटेंशियल जनरेट हुआ। अब वो एट्थ क्रेनियल नर्व से आपके ब्रेन में जाएगा। कहाँ जाएगा? To brain. ब्रेन का कौन सा lobe? Temporal lobe. Fine, I hope बेटा आपको समझ में आया। हम इसको अब लिखते हैं। सबसे पहले क्या हुआ? Ear pinna collects sound waves, उसने साउंड वेव को कलेक्ट करा। अब ये साउंड वेव्स बेटा कहाँ जाएंगे? Sound waves hit the ear drum. अब ईयर ड्रम क्या करेगा? Convert sound wave into vibration. ये वाइब्रेशन बना। अब vibration is amplified in middle ear, in middle ear. तो मिडल ईयर में दो चीजें बेटा मैंने आपको बताई थी टिम्पैनिक कैविटी के अंदर, एक तो ईयर ऑसिकल, तो ये टेन टाइम एम्पलीफिकेशन हो रही है ईयर ऑसिकल की वजह से, एंड दो गुना हो रही है बाय ओवल विंडो। ठीक है, अब ये इतना एम्पलीफाई हो चुकी है वाइब्रेशन। अब ये कहाँ जाएगी बेटा? From oval window vibration will enter into enter scala vestibuli. अब ये स्केला वेस्टिबुलाई से कहाँ जाएगी? Scala media. जैसे वाइब्रेशन मीडिया में गई तो एंडोलिम्फ की मूवमेंट्स हुई, तो उसने वहां पे क्या किया? वेव्स प्रोड्यूस करी। तो vibration will form ripples in ripple wave जैसा इन एंडोलिम्फ, जिससे क्या हुआ? मूवमेंट ऑफ स्टीरियोसिलिया जो ऑर्गन ऑफ कोटाई में है, स्टीरियोसिलिया का क्या होगा? स्टीरियोसिलिया रब होगा कहां पर? टेक्टोरियल मेम्ब्रेन में। टेक्टोरियल मेम्ब्रेन, टी डॉट मतलब टेक्टोरियल, उसके ऊपर रब हुआ। अब इससे क्या होगा बेटा? एक्शन पोटेंशियल जनरेट। यही करना था आपको। तो सेंसरी सेल कौन है बेटा? आपके हेयर सेल। फाइन। तो इस तरह बेटा आप सुनते हो। अब दूसरा फंक्शन क्या था आपके ईयर का? वो था बैलेंसिंग। क्या था? बैलेंसिंग। तो बैलेंसिंग के लिए आपको वेस्टिब्यूल की जरूरत है। वेस्टिब्यूल में बेटा तीन सेमी सर्कुलर कैनाल्स थी, लाइक दिस बनाई थी हमने। फाइन। अब ये जो सेमी सर्कुलर कैनाल है, ये जो सेमी सर्कुलर कैनाल है बेटा, इनके नीचे क्या प्रेजेंट होती है? अ स्वेलिंग लाइक स्ट्रक्चर जिसे हम कहते हैं एम्प्यूला, और इधर है यूट्रिकल एंड सेक्यूल। फाइन। ये है यूट्रिकल, ये है saccule. Sorry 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 sorry, right. तो यहां पर आप देख सकते हैं मेम्ब्रेनस वाला पार्ट कौन सा है? यूट्रिकल एंड सेक्यूल। बाकी सारा बोनी लेब्रिंथ है। बाकी क्या है? बोनी लेब्रिंथ। तो सेमी सर्कुलर कैनाल और इन सब के बीच में कौन सा फ्लूइड होगा बेटा? ये जो इधर फ्लूइड होगा वो होगा पेरीलिम्फ। कौन सा फ्लूइड होगा? This is perilymph. समझ में आई बात? क्योंकि ये सारा पोर्शन बोन के पास है तो ये पेरीलिम्फ होगा इसमें। ये मेम्ब्रेनस लेब्रिंथ का पार्ट है। क्या नाम है इनका? यूट्रिकल एंड सेक्यूल। इनमें कौन सा फ्लूइड होगा? They will be containing endolymph में होगा एंडोलिम्फ। आई होप अब आपको लेब्रिंथ वाला समझ आ गया होगा कौन सा। अब ये जो स्ट्रक्चर है सेमी सर्कुलर कैनाल, कौन सा स्ट्रक्चर है? सेमी सर्कुलर कैनाल। और ये क्या है इसमें? एम्प्यूला। सेमी सर्कुलर कैनाल के बेस पे है एम्प्यूला। एम्प्यूला के अंदर एक सेंसरी ऑर्गन होते हैं जिनको हम कहते हैं क्रिस्टे। क्या कहते हैं? क्रिस्टे। तो these ampulla they contain a very important organ of balancing, जो एक सेंसरी स्ट्रक्चर है जिनके अंदर सेंसरी हेयर सेल होगा, उसे कहते हैं क्रिस्टे। मैक्यूला यूट्रिकल के अंदर क्या होता है? They both contains, they both utricle and saccule के अंदर सॉरी क्या होता है? दे बोथ कंटेन्स मैक्यूले। क्या होता है इनमें? Maculae. And macula have otolith organ. अब ये क्या है? ये भी सेंसरी होते हैं मैक्यूले। अब ये क्या है, कैसे काम करते हैं, इसका खुलासा हम अभी करेंगे। तो ये वेस्टिब्यूल का स्ट्रक्चर है। किसका स्ट्रक्चर है बेटा? वेस्टिब्यूल। स्ट्रक्चर क्लियर है तो बहुत बढ़िया है। अब हम आगे क्रिस्टे और मैक्यूले पढ़ेंगे, ये क्या होते हैं। अगर बेटा मैं बात करूं क्रिस्टे की और मैक्यूले की, ये दोनों अलग-अलग काम कर रहे हैं। जो क्रिस्टे हैं ये आपकी डायनेमिक इक्विलिब्रियम कंट्रोल करते हैं, मतलब जब आप चल फिर रहे हैं, गोल गोल घूम रहे हैं, जैसे ऐसे ऐसे घूम रही हूँ मैं, ठीक है, शक्तिमान की तरह। <laughs> और मैक्यूला आपकी स्टैटिक इक्विलिब्रियम कंट्रोल करता है। क्या कंट्रोल करता है बेटा? स्टैटिक इक्विलिब्रियम, मतलब जब आप बैठे हुए हैं। सबसे पहले हमें समझना होगा इनका स्ट्रक्चर। जैसे कि मैंने कहा इनके पास भी सेंसरी हेयर सेल है। मान लो ये एक इसकी मेम्ब्रेन है, ये सेंसरी हेयर सेल, ऐसे ही थे सेंसरी हेयर सेल सिलिया वाले, और साथ में होते हैं सपोर्टिंग सेल। क्या होते हैं? सपोर्ट करने के लिए। अब यार दोस्त तो होंगे ना यार, ठीक है, सपोर्ट है इनके पास, फाइन। तो ये जो सेंसरी हेयर सेल है, these are hair cell, they are dipped, they are dipped in a jelly like fluid, जिसे हम कहते हैं क्यूप्यूला। क्या कहते हैं? क्यूप्यूला। आपने सुना होगा बचपन में, भाई जब पता तुझे, जब हम गोल गोल घूमते हैं ना तो हमारे ना ब्रेन के अंदर एक फ्लूइड होता है, वो भी गोल गोल घूमता है, सुना होगा ना सही? तो या फिर सुना होगा कान के अंदर फ्लूइड है, गोल गोल घूमता है, बिल्कुल सही, ये कैप्यूला ही है। जब तुम गोल गोल घूमोगे ये फ्लूइड भी गोल गोल घूमेगा। कौन है? Cupula. It's a gel like fluid. जब तुम गोल गोल घूमोगे तो कैप्यूला भी गोल गोल घूमेगा, ये घूमेगा तो हेयर सेल भी घूमेंगे, हेयर सेल घूमेंगे तो एक्शन पोटेंशियल जनरेट होगा। तो ये आपकी डायनेमिक इक्विलिब्रियम, मतलब चलने फिरने वाली या फिर रोटेशनल एक्सेलरेशन डीएक्सेलरेशन, गोल गोल घूमने वाला, ये कंट्रोल करता है। क्या होगा? When we rotate, cupula moves, hair moves, उससे क्या होता है बेटा? एक्शन पोटेंशियल जनरेट। अब जैसे कि ये हेयर सेल है, वहां का जो हेयर सेल था वो ऑडिटरी नर्व से इनर्वेटेड थे, है ना, ऑडिटरी नर्व थी। यहाँ भी ऑडिटरी नर्व है, बट ये कौन सी ब्रांच है? This is the vestibular branch. वो कौन सी ब्रांच थी? Cochlear. So this is vestibular branch of auditory nerve, which is the eighth cranial nerve. Fine. तो अब ये इंफॉर्मेशन बेटा किसको देती है? ये इंफॉर्मेशन देती है जो इक्विलिब्रियम एंड बैलेंस करता है ब्रेन में। क्या बताया था मैम ने? सेरिबेलम। तो ये किसको देता है इंफॉर्मेशन? सेरिबेलम को। हियरिंग का इंफॉर्मेशन सेरिब्रम में जा रहा था, इसका इंफॉर्मेशन सेरिबेलम में जाएगा। अब बात करते हैं मैक्यूले की। मैक्यूले में भी बेटा यही है, ये हेयर सेल है, इनके साथ सपोर्टिंग सेल होंगे। क्या होंगे? ये लो supporting cell, flask shape, fine. तो ये हो गया आपका हेयर सेल। वही सेम कहानी, हेयर सेल होगा, नीचे न्यूरॉन इनर्वेटेड बाय यही वाली।
Vestibular branch of eighth cranial nerve जो सेरिबेलम को इंफॉर्मेशन देगी। अब इसमें डिफरेंट क्या है, यहाँ पर एक मेम्ब्रेन होगी, ये हेयर सेल है, इनका हेयर है, ऊपर ना एक छोटे छोटे कैल्शियम के क्रिस्टल्स होते हैं बहुत सारे, इनको हम कहते हैं ऑटोलिथ ऑर्गन और ऑटोकोनिया। क्या कहते हैं? ऑटोलिथ और otoconia. Okay, something happened. Otolith और ऑटोकोनिया जो कैल्शियम कार्बोनेट के बने हैं। अब ये स्टैटिक इक्विलिब्रियम देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल तुम गाड़ी में बैठे हो, ऐसे गाड़ी में लगी ब्रेक और आप हुए आगे, जैसे ही आप आगे होगे तो ये ऑटोलिथ ऑर्गन भी मूव होंगे, ये आगे हुए, ये फ्री हैं, ऐसे लहरा रहे हैं ऊपर, जैसे ये आगे हुए तो हेयर इनके साथ रब हुआ हुआ। मान लो ये हेयर है, मेरा हाथ ही हेयर है, ये ऑटोलिथ ऑर्गन है, ब्रेक लगी, ठीक है, ये आगे हुए तो इन्होंने हेयर को भी मूव कर दिया, हेयर मूव हुआ, हेयर मूव होगा, एक्शन पोटेंशियल जनरेट होगी और इन्फॉर्मेशन कहाँ जाएगी बेटा? ये जाएगी आपकी सेरिबेलम में through the eighth cranial nerve. तो होता क्या है इसमें, otolith organ move, hair move, action potential generated. अब बहुत से बच्चों के दिमाग में एक बात आ रही होगी कि यार ये फिर बैलेंस कैसे कर रहा है? ये आपके बैलेंस के बिगड़ने का इंफॉर्मेशन देता है सेरिबेलम को, वापस उसको मस्कुलर एक्टिविटी से लेकर कौन आता है? सेरिबेलम। सेरिबेलम मोटर इंपल्सेस देगा या सेरिब्रम को बताएगा, वो मोटर इंपल्सेस देगा और आप ऐसे ठीक हो जाओगे, हो जाओगे। तो basically how it is helping in balance, it is giving the information कि आपका बैलेंस किधर जा रहा है। फाइन। उसके बाद muscles will help to like move your body to certain direction. Fine बेटा। तो इस तरह से आप सुनते हैं और आप अपनी बॉडी को बैलेंस में रखते हैं। और यहाँ पर दो हमने ऑर्गन्स के इनर ईयर के, वेस्टिब्यूल एंड कॉक्लिया, जिनका मेन, जिनके अंदर आंचल में सेंसरी ऑर्गन्स होते हैं, फाइन, या रिसेप्टर्स होते हैं। अब बेटा हम करेंगे कुछ क्वेश्चंस। तो चलिए पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। Above the rows of hair cells of organ of Corti, there is a thin elastic membrane called. जहां पर हमने ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई किया था उसके ऊपर एक मेम्ब्रेन थी जो पतली सी थी ग्लाइकोप्रोटीन की, उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं टेक्टोरियल मेम्ब्रेन। रीजनल मेम्ब्रेन बेटा दूसरी थी जो बेसिलर के ऊपर थी। बेसिलर मेम्ब्रेन के तो ऊपर ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई होता है, वो पूछ रहा है वो मेम्ब्रेन जो ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई के बिल्कुल ऊपर प्रेजेंट होती है, that's tectorial membrane. Tympanic membrane तो हम ईयर ड्रम को कहते हैं, जिसे कहते हैं ईयर ड्रम को। तो बेटा आंसर आपका बना third. I hope pretty clear, this is pretty clear to everyone. देखो वो इसका पूछ रहा है, वो इस ऑरेंज वाली मेम्ब्रेन का पूछ रहा है, फाइन। तो ये ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई है, इसके ऊपर जो मेम्ब्रेन। आगे Which of the following contains sensory hair cell? इनमें से किन किन में सेंसरी हेयर सेल होंगे? Scala media, scala tympani, ampulla, more than one option is correct. First of all, sensory hair cell inner ear में थे। किसमें थे? Inner ear. इनर ईयर के वेस्टिब्यूल में थे और कॉक्लिया में। ठीक है, कॉक्लिया में कौन सा ऑर्गन था बेटा? ऑर्गन ऑफ कोटाई। अब ऑर्गन ऑफ कोटाई किस में था? स्केला मीडिया या फिर कॉक्लियर डक्ट में। तो पहले में था, ऑर्गन ऑफ कोटाई में था, तो इसमें हेयर सेल मिलेगा आपको, टिम्पैनाई में नहीं मिलेगा। अगर नहीं बात समझ में आई तो देखिए इधर ये स्ट्रक्चर, बेसिलर मेम्ब्रेन ये है, इसी के ऊपर ऑर्गन ऑफ कोटाई है, तो मतलब हेयर सेल स्केला मीडिया में है, टिम्पैनाई में नहीं है। आगे एम्प्यूला, एम्पुला हमने सेमी सर्कुलर कैनाल्स में किया था। एम्पुला के अंदर क्या होते हैं? Cristae, and cristae contains sensory hair cell, so more than one option is correct. Answer number 4. Fine, cristae में बनाए थे ना अभी हमने लास्ट इधर, ये रहे सेंसरी। चलो next, the semicircular canal contains endolymph, perilymph, interstitial fluid, exolymph. तो semicircular canals they were the part of bony labyrinth. उसमें कौन सा फ्लूइड होता है बेटा? इधर किया था ना हमने कि ये वाला सेमी सर्कुलर कैनाल, ये बाहर वाला बोनी लिम्फ है, तो यहाँ पर जो सारा फ्लूइड होगा बेटा वो क्या होगा? वो होगा आपका पेरीलिम्फ। क्या होगा? पेरीलिम्फ। तो it contains which fluid? It contains perilymph. Answer हुआ 2। आगे चलते हैं। Find the incorrect statement. The fluid-filled inner ear called labyrinth consists of two parts, the bony and membranous labyrinth. Second, the vestibular apparatus is composed of three semicircular canals and the otolith. The malleus is attached to the tympanic membrane and the stapes is attached to the round window of the cochlea. Fourth, the Eustachian tube helps in equalizing the pressure in either side of the eardrum. पहला कह रहा है कि आपका जो फ्लूइड फिल्ड इनर ईयर है जिसे हम लेबरिंथ कहते हैं उसके दो पार्ट है, bony and membranous. Absolutely correct, यही बताया था, बाहर वाला, अ, बोनी होता है, अंदर वाला मेम्ब्रेनस होता है और सब में फ्लूइड भरा होता है। वेस्टिबुलर एपरेटस में तीन सेमी सर्कुलर कैनाल होती है, बिल्कुल सही। एक वेस्टिब्यूल में जिसको हम वेस्टिबुलर एपरेटस भी कह देते हैं, so one and the same thing. उसमें ऑटोलिथ ऑर्गन था जो मैक्यूला यूट्रिकल एंड सेक्यूल में था, ये भी सही है, एंड सेमी सर्कुलर कैनाल होता है। This is the sentence given in NCERT, so do not get confused. The malleus is attached to the tympanic membrane and the stapes is attached to the round window of the cochlea. तो तीन हड्डी बनाई थी मैलस इनका स्टेप। मैलस पहली वाली किससे अटैच थी? ईयर ड्रम।
राइट। ये डायग्राम पे आओ। मैलिस किससे अटैच है? ईयर ड्रम से। स्टेप किससे अटैच है? इस विंडो से, जिसका नाम है ओवल विंडो। तो राउंड विंडो बेटा होती है यहाँ पर जरा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे आंसर क्या बनेगा आपका? थर्ड स्टेटमेंट गलत है, सिर्फ एक वर्ड के पीछे, अगर ओवल कहते तो सही था। The Eustachian tube helps in equalizing the pressure on either side of the ear drum. बताया था हवा आ रही है बाहर से, उधर मिडल, मिडल ईयर में भी एक हवा है, दोनों का प्रेशर अलग था, पर यूस्टेशियन ट्यूब की वजह से अब आपके नाक से भी हवा जा रही है, जिससे there is a equal pressure in the both side of ear drum. तो ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो गलत हुआ थर्ड, तो आंसर हुआ बच्चे आपका थर्ड, राइट। चलिए, तो this was it about the ear and the chapter NeuralControlAndCoordinati. I hope आप बच्चों ने बहुत अच्छे से चैप्टर पढ़ा होगा। And please do read NCERT and solve a lot of P Y Q, P Y Qs. I will meet you in the next class. Till then, bye bye, take care, lots of love.